अभी हाल ही में यूपी के हाथरस में जो बलात्कार की घटना हुई जिसमें पीड़िता की मृत्यु हो गई, उस संबंध में आज के इस editorial में हम बात करने वाले हैं। सबसे पहले हम देखते हैं कि भाई इसका टाइटल क्या दिया गया है। तो टाइटल है Grapes of wrath. ये जो है ना, इसे रेथ नहीं पढ़ते हम, है ना, ध्यान देना थोड़ा सा, इसका जो उच्चारण है ना तो बहुत ही अलग है थोड़ा सा, इसे पढ़ते हैं हम रॉफ। तो Grapes of wrath क्या मतलब होता है इसका? इसका मतलब होता है एक ऐसी अन्यायपूर्ण स्थिति जो कि लोगों में गुस्से की भावना या प्रतिशोध की भावना जगा सकती है, उसे कहा जाता है, ऐसी सिचुएशन को हम बोलते हैं Grapes of wrath. इसका मतलब एक ऐसी अन्यायपूर्ण परिस्थिति, ऐसी अन्यायपूर्ण सिचुएशन या फिर कोई ऐसा एक्शन या फिर कोई ऐसी पॉलिसी जो कि लोगों में प्रतिशोध की भावना जगा सकती है, उसे कहा जाता है Grapes of wrath. तो यहाँ पे कौन सी सिचुएशन है? यहाँ पे यूपी के हाथरस में जो सिचुएशन क्रिएट हुई है, यानी कि ये जो पीड़िता का, पीड़िता के जो बलात्कार की घटना है, ये एक ऐसी सिचुएशन है जो कि लोगों में प्रतिशोध की भावना भड़का सकती है। आगे देखते हैं। The Yogi regime, regime का मतलब होता है शासन, है ना, कि भाई योगी सरकार। The Yogi regime is trying to stigmatise. देखो इस शब्द को देखते हैं, स्टिग्मेटाइज का मतलब क्या होता है? स्टिग्मेटाइज का मतलब होता है कलंकित करना। कलंकित करने से आप और क्या समझ सकते हो कि भाई किस तरह से स्टिग्मेटाइज का मतलब है? इसका मतलब है कि किसी को अनफेयरली ट्रीट करना, किसी को गलत तरीके से ट्रीट करना, किसी को कलंकित करना। तो देखो ये जो पूरी की पूरी घटना हुई है ना हाथरस में, कि भाई ये जो रेप और मर्डर की जो पूरी घटना हुई है, इस घटना को योगी सरकार जो है कोशिश कर रही है एक गलत तरीके से ट्रीट करने की। स्टिग्मेटाइज लेजिटिमेट आउटक्राई, लेजिटिमेट का मतलब होता है जायज, वैध। आउटक्राई का मतलब होता है लोगों का जो शोर शराबा होता है ना, लोग किसी बात को लेकर जो है अपनी गुस्से में अपना गुस्से में अपने विचार को अभिव्यक्त करते हैं, तो उसे कहा जाता है आउटक्राई। यानी कि पब्लिक के द्वारा ज़बरदस्त तरीके से अपने गुस्से को अभिव्यक्त करना, इसे कहा जाता है आउटक्राई। तो ये जो लोग बा-, का, मतलब काफ़ी सारे जो लोग हैं, ये जो हाथरस में रेप और मर्डर की जो घटना हुई है, इसको लेकर लोग बाग जो शोर शराबा मचा रहे हैं, लोग बाग जो प्रदर्शन कर रहे हैं, तो editorial कहता है कि भाई ये जायज़ है, ये जो ये लेजिटिमेट, ये लेजिटिमेट आउटक्राई है। लेकिन योगी सरकार इस लेजिटिमेट आउटक्राई को कलंकित करने की कोशिश कर रही है, इसे गलत तरीके से ट्रीट करने की कोशिश कर रही है। तो यही यहाँ पे लिखा हुआ है। आगे देखते हैं। The registration of multiple police cases in Uttar Pradesh on charges of conspiracy and sedition.
is an insensitive. अब यहाँ पे ये जो इज आया ना, ये आया रजिस्ट्रेशन के लिए, नामांकन है ना, दाखिल, दाखिला, रजिस्टर करना किसी चीज़ को। क्या हुआ है कि भाई, क्या हुआ है कि पुलिस ने कई सारे मल्टीपल, मल्टीपल यानी विविध, कई सारे, कि पुलिस ने कई सारे केस जो है दर्ज किए हैं। कहाँ की बात हो रही है ये? यूपी की। ऑन चार्जेस, चार्जेस का मतलब है आरोप, कॉन्स्पिरेसी का मतलब होता है षड्यंत्र, एंड सेडिशन, सेडिशन का मतलब होता है राजद्रोह। जब आप सरकार के खिलाफ कोई विद्रोह भरा काम करते हो ना, तो उसको कहा जाता है सेडिशन। तो पुलिस ने जो है यूपी में कई सारे केसेस जो है रजिस्टर किए हैं, और वो केस किस बात को लेकर रजिस्टर किए हैं? वो केस किए हैं एक तरीके से सेडिशन और एक तरीके से षड्यंत्र के आरोप लगाते हुए। तो editorial कहता है कि भाई यूपी में ये जो हमें देखने को मिला है कि यूपी में यूपी पुलिस के द्वारा कई केस लोगों के खिलाफ कॉन्स्पिरेसी और सेडिशन को लेकर दर्ज किए गए हैं। तो इन केसों का दर्ज किया जाना, ये जो रजिस्ट्रेशन है इज एन इनसेंसिटिव, इनसेंसिटिव का मतलब होता है असंवेदनशील, ऑलबेट अनसरप्राइजिंग, ऑलबेट का मतलब होता है यद्यपि, अनसरप्राइजिंग, ठीक है, लेकिन जो पुलिस ने किया है ना, ये कोई आश्चर्यजनक नहीं है बात। देखो editorial क्या कहता है कि भाई जो पुलिस ने जो काम किया है कई लोगों के खिलाफ कॉन्स्पिरेसी और षड्यंत्र के चार्जेस जो हैं एक तरीके से आप कह सकते हो कि रजिस्टर किए गए हैं, तो ये जो पुलिस का काम है ये काफ़ी इनसेंसिटिव है, असंवेदनशील है, लेकिन कोई आश्चर्यजनक नहीं है। रेस्पॉन्स टू द लेजिटिमेट, तो भाई पुलिस ने ये जो इनसेंसिटिव है ना, इज एन इनसेंसिटिव रेस्पॉन्स, कि भाई ये जो रेस्पॉन्स है यूपी सरकार का या यूपी पुलिस का, ये एक इनसेंसिटिव रिस्पॉन्स है, एक असंवेदनशील प्रतिक्रिया है। किस चीज़ के प्रति? रेस्पॉन्स के साथ में टू प्रीपोजिशन का प्रयोग आता है। Response to the legitimate outrage, legitimate का मतलब होता है जायज, वैध, आउटरेज का मतलब है गुस्सा, लोगों का जो गुस्सा है ना, मतलब आप बहुत नाराज हो जाते हो किसी चीज़ से। लेजिटिमेट आउटरेज स्पार्क्ड, स्पार्क्ड का मतलब है कि जो प्रज्वलित हुआ। देखो क्या होता है कि स्पार्क का मतलब है कि भाई ये जो चिंगारी क्यों भड़की, स्पार्क्ड बाय द वे, उस तरीके से, इन विच इट्स ऑफिशियल्स, कि भाई अगर हम यूपी पुलिस या एक तरीके से यूपी पुलिस के जो ऑफिशियल्स हैं, है ना, उनके जो अधिकारी वर्ग हैं, हेड हैंडल्ड, जिस तरह से उन्होंने हैंडल किया केस को, है ना, जिस तरह से केस को उन्होंने टैकल किया। द आफ्टरमेथ, आफ्टरमेथ का मतलब होता है बाद के परिणाम, कि भाई कोई घटना हुई, उस घटना के बाद में क्या-क्या परिणाम हुए, उनको कहा जाता है aftermath of the gang rape, कि भाई ये जो यूपी में गैंग रेप की जो घटना हुई, एंड मर्डर, और उसके बाद में, उसके बाद में वो जो लड़की थी उसका मर्डर भी किया गया, of a Dalit girl in Hathras, कि भाई हाथरस में दलित गर्ल के साथ गैंग रेप और मर्डर की जो घटना हुई, इसके बाद में, इस घटना के बाद में कि जो भी इस घटना के बाद में, ये उस घटना के बाद में भाई जो भी केस वेस होने थे, पुलिस में जो भी बात जानी थी, यानी कि उसके बाद के जो भी नतीजे हुए आफ्टरमैथ, उन नतीजों को जिस तरह से पुलिस ने हैंडल किया, उन पुलिस के हैंडल करने के नतीजों को देखते हुए क्या हुआ, भड़क गई है ना, एक चिंगारी सी भड़क गई, लोगों में गुस्सा भड़क गया है ना, और ये गुस्सा जो है जायज़ था। लेकिन पुलिस ने क्या किया, इस जायज़ गुस्से के प्रति जो है बड़ी ही असंवेदनशीलता दिखाई और वे लोग जो कि लड़की के पक्ष में प्रदर्शन कर रहे थे उनके खिलाफ जो है कॉन्स्पिरेसी और सेडिशन के मामले दर्ज किए गए। आगे देखते हैं, the state administration is seeking, कि भाई ये जो यूपी का प्रशासन है वह चाह रहा है, सीक का मतलब होता है चाहना, टू कन्वर्ट द आउटक्राई, कि भाई ये जो आउटक्राई हमें देखने को मिल रही है ना, आउटक्राई का मतलब समझ गए ना आप, जब एक बड़े स्तर पे लोग बाग जो है किसी चीज़ को नाराज, किसी चीज़ को लेकर नाराज होते हैं, किसी बात को लेकर नाराज होते हैं और उसके खिलाफ जो है प्रदर्शन करते हैं, अपना शोर शराबा, अपना गुस्सा अभिव्यक्त करते हैं, तो उसे कहा जाता है outcry. Outcry and political advocacy, political advocacy का मतलब है राजनीतिक वकालत करना। एडवोकेसी का मतलब होता है किसी के समर्थन में कुछ कहना। भाई एडवोकेट का क्या काम होता है, वो किसी के समर्थन में ही तो कुछ कहता है ना, तो इसी को कहा जाता है एडवोकेसी, किसी की वकालत करना या फिर किसी के समर्थन में कुछ कहना। इनटू अ प्यूटेटिव, अगला शब्द आया है प्यूटेटिव। कॉन्स्पिरेसी का मतलब तो हमें पता ही है ना, षड्यंत्र है ना। प्यूटेटिव का मतलब होता है ख्यालों में, कल्पित कोई बात होती है ना, आपके ख्यालों में जो हो, है ना। तो editorial कहना चाह रहा है कि भाई ये जो कॉन्स्पिरेसी के चार्ज यूपी पुलिस के द्वारा विभिन्न लोगों पर लगाए जा रहे हैं, ये चार्जेस जो है ना आप ख्यालों के आधार पे ये जो है लगा रहे हो कि मतलब कोई कॉन्स्पिरेसी नहीं है ऐसी, बस पुलिस जो है अपने ख्यालों में खो के और उनके ऊपर जो है षड्यंत्र लगा रही है ना। तो देखो आगे देखते हैं, टू फोमेंट, फोमेंट का मतलब होता है भड़काना, टू फोमेंट का मतलब होता है भड़काना, उकसाना। कास्ट डिस्कॉर्ड, डिस्कॉर्ड का मतलब क्या होता है, डिस्कॉर्ड का मतलब होता है असहमति, है ना, एक तरीके का विरोध, है ना, लोगों के अंदर जो एक तरीके का विरोध हो जाए, एक तरीके का टकराव आ जाए, लोगों में जो है एक तरीके से जो लोगों में जो सामंजस्य बैठा हुआ है ना, वह सामंजस्य जो है गड़बड़ हो जाए, है ना, एक तरीके से तारतम्य खो जाए, उसको कहोगे आप डिस्कॉर्ड, है ना। तो देखो इसमें editorial क्या कहना चाह रहा है, इसमें editorial कहना चाह रहा है कि भाई राज्य सरकार जो है वह ये चाह रही है, क्या चाह रही है राज्य सरकार, कि ये जो लोगों का गुस्सा है, ये जो आउटक्राई है, इसे राज्य सरकार कन्वर्ट करना चाह रही है, बदलना चाह रही है। और राज्य और ये जो पॉलिटिकल एडवोकेसी है, यानी कि विपक्ष के लोग, इसके अलावा अन्य पॉलिटिकल पार्टीज़ के लोग जो कि लड़की के पक्ष में प्रदर्शन करना चाह कर रहे हैं, इन सब चीज़ों को सरकार जो है परिवर्तित करना चाह रही है, किसमें, इनटू अ प्यूटेटिव कॉन्स्पिरेसी, ख्याली षड्यंत्र में। यानी कि सरकार जो भी लोग प्रदर्शन कर रहे हैं या फिर जो भी राजनीतिक प्रदर्शन लड़की के समर्थन में किए जा रहे हैं, तो इन समर्थनों को सरकार जो है षड्यंत्र में, ख्याली षड्यंत्र में परिवर्तित करना चाह रही है। क्यों करना चाह रही है सरकार ऐसा? भड़काने के लिए। किस चीज़ को भड़काने के लिए? कास्ट डिस्कॉर्ड, कि भाई जो विभिन्न जो ये जो जाति के बीच में जो जाति के बीच में जो विरोध होता है ना, जाति के बीच में जो आप कह सकते हो कि जो असहमति होती है, कुल मिला के जातीय विरोध को भड़काने के लिए सरकार जो है क्या कर रही है, ये जो पब्लिक आउटक्राई है इसे ख्याली षड्यंत्र में परिवर्तित करने की कोशिश कर रही है। आगे देखते हैं, there seems to be inadequate recognition. There seems, भाई ऐसा प्रतीत होता है, क्या प्रतीत होता है वो देखते हैं हम। There seems to be inadequate, inadequate का मतलब होता है अपर्याप्त, रिकॉग्निशन का मतलब होता है किसी बात को पहचानना। तो editorial कहना चाहता है कि भाई इस बात को पूरी तरीके से पर्याप्त रूप से पहचाना नहीं गया है, ऐसा लगता है इस बात को पूरी तरीके से या पर्याप्त रूप से पहचाना नहीं गया है। किस बात को पर्याप्त रूप से नहीं पहचाना गया है? That initial attempts to deny, deny का मतलब है इनकार करना, इनिशियल का मतलब है प्रारंभिक, है ना। That initial attempts to deny that any rape took place, take place, took place का मतलब होता है घटित होना। कि भाई शुरू में तो क्या किया पुलिस ने, ये कहा, शुरू में पुलिस ने ये कहा, शुरू में जो है पुलिस के द्वारा प्रयास किए गए इस बात को इनकार करने के कि भाई पुलिस ने इस बात को मानने से इनकार कर दिया कि रेप की घटना भी हुई, रेप टुक प्लेस, है ना, कि भाई रेप हुआ, इस बात को ही पुलिस ने शुरुआत में जो है इनकार कर दिया। और क्या हुआ, and to prevent political leaders and the media from meeting the girls family. और editorial कहता है कि टू प्रिवेंट पॉलिटिकल लीडर्स, और विभिन्न राजनीतिक नेताओं को और मीडिया को लड़की के परिवार वालों से मिलने से रोकना, टू प्रिवेंट का मतलब है रोकना, पॉइंटेड टू इशारा करते हैं, एन एडमिनिस्ट्रेटिव पोस्चर, कि भाई प्रशासन ने कैसा रुख अपनाया है। पोस्चर का मतलब है यहाँ पे रुख, कि भाई जो यूपी की सरकार है, यूपी का जो प्रशासन है, उसने कैसा रुख अपनाया है, कैसा रुख अपनाया है, हॉस्टाइल। हॉस्टाइल का मतलब होता है शत्रुतापूर्ण, है ना, द्वेषपूर्ण, है ना, hostile to the doing of complete justice, कि भाई एक तरीके से आप कह सकते हो डूइंग ऑफ कंप्लीट जस्टिस, पूर्ण न्याय करना। डूइंग ऑफ कंप्लीट जस्टिस का मतलब है पूर्ण न्याय करने के प्रति यूपी प्रशासन जो है उसने शत्रुतापूर्ण रुख अपनाया है। और इसी शत्रुतापूर्ण रवैये के चलते क्या हुआ है कि यूपी प्रशासन ने जो है कोशिश की है, है ना, किस बात की कोशिश की कि विभिन्न जो पॉलिटिकल लीडर्स हैं और मीडिया है उनको लड़की के परिवार से मिलने से रोका गया है ना शुरुआत में। तो यही है इस पूरे लाइन का मतलब, यहाँ से आप समझने की कोशिश करो, एक बार फिर से हम लेते हैं इसे कि इस बात के हम ऐसा नज़र आता है कि भाई इस बात को ठीक तरह से नहीं पहचाना गया है कि जो प्रारंभिक प्रयास किए गए है ना, उन प्रारंभिक प्रयासों में क्या किया गया, यूपी पुलिस के द्वारा या यूपी प्रशासन के द्वारा इस बात को इनकार करने की कोशिश की गई कि भाई किसी तरह की रेप की घटना भी हुई है ना, इसको मानने से इनकार कर दिया गया। इसके बाद में क्या हुआ कि भाई विभिन्न पॉलिटिकल लीडर्स थे और मीडिया थी, उनको क्या किया गया, लड़की के परिवार वालों से मिलने से रोका गया। तो ये सारी की सारी बातें इस ओर इशारा करती हैं कि जो यूपी का प्रशासन है उसका जो रवैया है, उसका जो रुख है, वह शत्रुतापूर्ण है, है ना। वह एक तरीके से आप कह सकते हो कि लड़की के प्रति पूर्ण न्याय नहीं करना चाहता, ये editorial कहना चाह रहा है ना। आगे देखते हैं, कि it was only to be expected, it was only to be expected कि भाई ऐसी आशा की जानी थी, है ना, ऐसी आशा थी। It was only to be, to be का मतलब है होना, एक्सपेक्ट का मतलब है आशा करना, उम्मीद करना। That such an attitude would create a backlash against the state government. It was only to be expected कि भाई अब जब ऐसा हुआ, क्या हुआ कि हमने देखा कि प्रारंभ में जो है इस बात से इनकार किया, किया गया कि भाई किसी तरह की रेप की घटना ही नहीं हुई, पहले तो ये कहा गया। इसके बाद में लड़की से जो है यानी कि पीड़िता का जो परिवार है उससे मिलने से मीडिया को और विभिन्न पॉलिटिकल लीडर्स को लो-, रोका गया। तो फिर स्वाभाविक था, है ना, ये उम्मीद थी, इसकी उम्मीद थी दैट सच एन एटीट्यूड कि भाई गवर्नमेंट का जो इस तरह का एटीट्यूड है, सरकार का जो इस तरह का बर्ताव है, वुड क्रिएट, ये पैदा करेगा। अब बैकलैश, बैकलैश का मतलब होता है तीखी प्रतिक्रिया अगेंस्ट द स्टेट गवर्नमेंट। तो बिल्कुल स्वाभाविक था कि जब ऐसा हुआ कि भाई मीडिया को, विभिन्न पॉलिटिकल लीडर्स को, इन सबको रोका गया, पुलिस ने जो है इस बात को मानने से इनकार किया कि भाई किसी तरह की रेप की घटना ही नहीं हुई, तो इन सब के चलते जो है ऐसी उम्मीद की गई थी, it was only to be expected कि भाई ये उम्मीद, ये उम्मीद के अनुसार था। ये क्या उम्मीद के अनुसार था कि भाई जो सरकार का ऐसा रवैया है ये तीखी प्रतिक्रिया आमंत्रित करेगा सरकार के खिलाफ, और ऐसा हुआ कि भाई सरकार के खिलाफ जो है हमें तीखी प्रतिक्रियाएं देखने को मिली। आगे देखते हैं, the only way to restore its image is, अब देखो जो सरकार की जो इमेज है, है ना, ये क्या है, धूमिल हुई है भाई, सरकार की इमेज में, सरकार की प्रतिष्ठा में जो है कमी आई है। तो अब एकमात्र रास्ता है जिसके माध्यम से सरकार अपनी इमेज को पुनः बहाल कर सकती है। रेस्टोर का मतलब होता है पुनः बहाल करना, है ना। Is its image is to display empathy. तो सरकार को, सरकार किस तरह से अपनी इमेज को पुनः बहाल कर सकती है? सरकार को चाहिए कि सरकार जो है प्रदर्शित करे। क्या प्रदर्शित करे सरकार? एम्पैथी। एम्पैथी का मतलब होता है हमदर्दी फॉर द विक्टिम। यहाँ पे विक्टिम आया है पीड़िता के लिए, ना, विक्टिम का मतलब होता है पीड़ित या फिर पीड़िता। तो यहाँ पे विक्टिम आया है उस लड़की के लिए जिस लड़की के साथ ये घटना हुई। तो सिर्फ सरकार के पास एकमात्र उपाय जो है जिसके माध्यम से सरकार अपनी इमेज को पुनः बहाल कर सकती है वो ये कि सरकार पुनः प्रदर्शित करे, है ना। सरकार जो है क्या दिखाए, सरकार जो है हमदर्दी दिखाए, किसके साथ? पीड़िता के साथ। एंड ट्रीट प्रोटेस्ट, और जो भी विरोध किए जा रहे हैं, and treat protest seeking justice as legitimate, and treat protest seeking justice, ऐसा न्याय, देखना यहाँ पे, देखना क्या लिखा हुआ है, प्रोटेस्ट सीकिंग जस्टिस। ऐसा सीकिंग का मतलब क्या होता है? चाहना। सीख का मतलब है चाहना, यहाँ पे सीकिंग जो चाह रहा है, ऐसा विरोध जो कि न्याय चाह रहा है। देखना इसका मतलब ये हुआ प्रोटेस्ट सीकिंग जस्टिस, जस्टिस, विभिन्न विरोध जो कि न्याय चाह रहे हैं उन विरोधों को सरकार जायज ठहराए, उन विरोधों को सरकार वैध ठहराए, है ना, ये editorial कहना चाहता है। तो यही एकमात्र सरकार के पास तरीका है कि सरकार उस पीड़िता के साथ हमदर्दी दिखाए और जो भी विरोध जो कि लड़की के पक्ष में न्याय की मांग कर रहे हैं उन विरोधों को सरकार लेजिटिमेट ठहराए, उन विरोधों को सरकार जो है जायज ठहराए। आगे देखते हैं, इवन दो, यद्यपि, इवन दो, देखते हैं आगे डिटेल और क्या कहना चाहता है कि even though the suspects named by the 19 year old, या हालांकि यद्यपि द सस्पेक्ट, सस्पेक्ट्स का मतलब है कि भाई जिन पर शक है आपको, है ना, जो संदिग्ध हैं, जिनके ऊपर डाउट है, यानी कि वो जो पीड़िता थी named by the 19 year old, कि भाई ये जो 19 वर्षीय लड़की थी जिसके साथ ये घटना हुई, इसने क्या हुआ, before her death in a Delhi hospital, Delhi hospital में अपनी मृत्यु से पहले इस लड़की ने क्या किया, कुछ आरोपियों के नाम बताए ना, कुछ संदिग्ध लोगों के नाम बताए ना। तो even though the suspects named have been arrested, हालांकि जिन सस्पेक्ट्स के नाम, जिन संदिग्ध आरोपियों के नाम उस लड़की ने बताए, उनको अरेस्ट किया गया, उनको गिरफ्तार किया गया। And the F I R have been arrested and the F I R includes the charge of gang rape, और जो एफ आई आर दर्ज कराई गई थी, है ना, उस एफ आई आर में शामिल थे, क्या शामिल थे, चार्ज ऑफ गैंग रेप, है ना, सामूहिक बलात्कार के आरोप, चार्ज का मतलब है आरोप, यानी कि गैंग रेप के आरोप भी जो है इस एफ आई आर में शामिल थे। और ये लोग जिन लोगों ने काम किया था, है ना, जो उनको अरेस्ट भी किया गया था। देर आर क्लियर साइंस, है ना, तो इस बात के हमारे पास बिल्कुल स्पष्ट साइन है that the Yogi Adityanath government, कि भाई ये जो आदित्यनाथ, योगी आदित्यनाथ सरकार है, इज अडॉप्टिंग, यह अपना रही है। अडॉप्ट का मतलब है अपनाना, ड्यूबियस का मतलब है डाउटफुल, है ना, है ना, एक, एक तरीके से शंकापूर्ण, है ना, ड्यूबियस का मतलब है डाउटफुल या फिर शंकापूर्ण, है ना। टैक्टिक्स का मतलब है पैंतरेबाजी, टू प्रिवेंट, तो योगी आदित्यनाथ सरकार जो है क्या कर रही है, संदिग्ध तौर तरीके, संदिग्ध पैंतरेबाजी अपना रही है रोकने के लिए। टू प्रिवेंट का मतलब है रोकने के लिए। What it sees as the crystallization of public opinion against itself, what it sees of the crystallization of public opinion, कि भाई जो लोगों के ओपिनियन है, है ना, जो लोगों का बर्ताव है, जो लोगों का आचरण है सरकार के प्रति, तो सरकार उस आचरण को किस रूप में देख रही है। व्हाट इट सीज का मतलब है कि जो लोगों का आचरण इस घटना को लेकर लोगों की जो प्रतिक्रिया है, लोगों के जो विचार हैं, उन विचारों को सरकार किस रूप में देखती है, उन विचारों को सरकार देखती है क्रिस्टलाइजेशन रूप में। क्रिस्टलाइजेशन का मतलब क्या होता है, क्रिस्टलाइजेशन का मतलब होता है कि भाई एक ऐसी प्रक्रिया जिस प्रक्रिया में आपके विचार या जो आपके ओपिनियन होते हैं वो बिल्कुल फिक्स हो जाते हैं, वो बिल्कुल क्लियर हो जाते हैं। तो जनता जो है उसके विचार इस लड़की के पक्ष में है और वे सरकार के खिलाफ में है। तो इन विचारों को कि भाई ये जो जनता के विचार हैं जो कि लड़की के पक्ष में है, है ना, इन विचारों को सरकार अपने खिलाफ देखती है, पब्लिक ओपिनियन अगेंस्ट इटसेल्फ, है ना। तो सरकार जो है इन विचारों को अपने खिलाफ देखती है, इसलिए सरकार इस केस को हैंडल करने के लिए क्या कर रही है, एक तरीके से डाउटफुल तरीके अपना रही है ना, अडॉप्टिंग अ ड्यूबियस टैक्टिक्स, है ना, कि भाई सरकार जो है, टैक्टिक्स का मतलब होता है एक तरीके की तिकड़म, पैंतरेबाजी, दाव पेच है ना, इनको कहा जाता है टैक्टिक्स। तो सरकार के जो दाव पेच है ना, वे सरकार के दाव पेच जो है बिल्कुल स्पष्ट रूप से और बिल्कुल न्यायपूर्ण नजर नहीं आते। सरकार जो है संदेहास्पद रास्ते अपना रही है, ये editorial कहना चाहता है। भाई editorial बात करता है कि जब हमारे पास क्लियर कट साइन थे कि लड़की ने मरने से पहले उन लोगों के नाम बताए हैं ना, उनको गिरफ्तार भी किया गया, एफआईआर जो दर्ज की गई थी उस एफआईआर में भी गैंगरेप के जो है, आ, गैंगरेप के आरोप को जो है दर्ज कराया गया था। तो इन सबसे क्या पता चलता है? इन सबसे पता चलता है, और इसके बावजूद भी प्रारंभिक प्रयास हमें क्या देखने को मिले यूपी प्रशासन में, प्रारंभिक प्रयास हमें ये देखने को मिले कि भाई इस बात से इनकार करने की कोशिश की गई कि रेप नाम की घटना भी हुई थी। आगे देखते हैं, रिकॉग्नाइजिंग दैट, इस बात को पहचानना है ना, रिकॉग्नाइजिंग दैट का मतलब है यहाँ पे इस बात को पहचानना। किस बात को पहचानना? Recognising that the formation of an SIT did not help undo the damage. Undo का मतलब है किए को अनकिया करना, टू द गवर्नमेंट्स इमेज। अब देखो क्या हुआ कि चीफ मिनिस्टर योगी आदित्यनाथ ने देखा कि भाई सरकार की जो प्रतिष्ठा है, सरकार की जो इमेज है वो खराब होती जा रही है। तो फिर क्या किया सरकार ने, तुरंत एसआईटी स्पेशल इन्वेस्टिगेशन टीम का गठन किया इस पूरी घटना की जांच के लिए। लेकिन सरकार ने इस बात को पहचानते हुए कि भाई एसआईटी के निर्मित करने से जो है सरकार की इमेज को जो नुकसान हुआ है वह नुकसान की भरपाई नहीं हो जाएगी, है ना, सरकार की जो नु-, सरकार की इमेज को नुकसान हो गया, अब इसको अंडू करना है ना, इस किए को अनकिया करना है। तो सरकार ने एसआईटी का गठन निर्मित करने का सोचा, लेकिन सरकार को लगा कि भाई एसआईटी के गठन से काम नहीं चलेगा। तो फिर सरकार ने क्या किया, द चीफ मिनिस्टर रिकमेंडेड, तो जो यूपी के मुख्यमंत्री हैं उन्होंने जो है रिकमेंड किया है ना, उन्होंने अनुशंसा की, उन्होंने सिफारिश की, किस बात की अनुशंसा की, अ सीबीआई इन्वेस्टिगेशन की, भाई एक सीबीआई जांच इस केस की होनी चाहिए। तो ये सीबीआई की जांच के लिए चीफ मिनिस्टर ने क्यों कहा, क्यों सिफारिश की सीबीआई जांच की? इसलिए की उन्होंने क्योंकि सी-, क्योंकि यूपी चीफ मिनिस्टर को लगा कि भाई एसआईटी के निर्मित करने से सरकार की जो इमेज खराब हुई है वह इमेज निर्मित नहीं हो पाएगी, तो उन्होंने कहा कि भाई हाँ सीबीआई इन्वेस्टिगेशन होनी चाहिए। हाउएवर, हालांकि इवन दैट केम अक्रॉस, हालांकि ये जो सीबीआई जांच की मांग यूपी चीफ मिनिस्टर ने की है, ये जांच, ये मांग क्यों की है, इवन दैट केम अक्रॉस, ये जांच क्यों हमारे सामने आई है, एज अ मूव, एक कदम के रूप में कि भाई यूपी गवर्नमेंट के द्वारा सीबीआई इन्वेस्टिगेशन की मांग किया जाना यूपी सरकार का एक कदम है, जिस कदम के माध्यम से यूपी सरकार जो है चाहती है, क्या चाहती है, to fob off any adverse. Adverse का मतलब होता है प्रतिकूल, फॉब ऑफ, देखो फॉब ऑफ का मतलब क्या होता है इसको देख लेते हैं। ये भी क्या है, हमारी एक फ्रेजल वर्ब है। देखो फॉब ऑफ का मतलब होता है कि भाई किसी को ऐसा जवाब देना या फिर कोई ऐसा कदम उठाना जिसके माध्यम से आपसे कोई सवाल न पूछ सके। देखो यूपी गवर्नमेंट को क्या लग रहा था, यूपी गवर्नमेंट को लग रहा था कि भाई ये केस जो है ना इलाहाबाद हाई कोर्ट में चला गया। देखो हुआ क्या, कि ये जो इलाहाबाद हाई कोर्ट है इसने विच हैज़ टेकन, जिसने कि ले लिया है सुओ मोटू कॉग्निसेंस। कॉग्निसेंस का मतलब क्या होता है? अपनी जानकारी में लेना। सुओ मोटू कॉग्निसेंस का मतलब होता है स्वतः संज्ञान लेना। जब अदालत को लगता है कि भाई ये मामला सार्वजनिक लोगों से जुड़ा हुआ है, बड़े ही महत्व का ये मामला है, तो कोई मुकदमा दर्ज नहीं भी कराता ना अदालत में, तो अदालत क्या करती है, अपने से उस मुकदमे को ले लेती है। भाई एक तो क्या होता है, अदालत में कब मुकदमा चलता है, कोई जाएगा मुकदमेबाजी करेगा अदालत में जाके कि हाँ भाई ये मेरा ये केस है। लेकिन कभी-कभी क्या होता है, अदालत, अगर अदालत को लगता है कि भाई कोई मामला बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण है, तो अदालत स्वयं अपने से उस मामले की तहकीकात या सुनवाई करने लगती है। तो इलाहाबाद हाई कोर्ट ने किया है, क्या किया है, उसे हम बोलते हैं सुओ मोटू कॉग्निसेंस, स्वतः संज्ञान ले लेना, इसे कहा जाता है सुओ मोटू कॉग्निसेंस। तो अदालत ने क्या किया, इलाहाबाद हाई कोर्ट ने इस मामले का स्वतः संज्ञान ले लिया, यानी कि इलाहाबाद हाई कोर्ट ने अपने से इस मैटर को अपने देख लिया है और इलाहाबाद हाई कोर्ट इस मैटर को अपने से देख रही है। तो यूपी गवर्नमेंट को लगा कि जब इलाहाबाद हाई कोर्ट इस मैटर को देख रही है तो इलाहाबाद हाई कोर्ट हो सकता है कोई फटकार लगा दे ना, कोई एडवर्स ऑर्डर, एडवर्स का मतलब है प्रतिकूल ऑर्डर हो सकता है इलाहाबाद हाई कोर्ट की तरफ से आ जाए। तो इस प्रतिकूल ऑर्डर से बचने के लिए इसी को कहा गया है फॉब ऑफ। फॉब ऑफ का मतलब है कि आपके ऊपर सवाल न उठाए जा सके, है ना। इसके लिए आप क्या करो, कोई एक्सप्लेनेशन दे दो, कोई छोटा मोटा काम कर दो जिससे कि आप जो है आप बच जाओ, उसे कहा जाता है फॉब ऑफ। तो यूपी गवर्नमेंट को लग रहा था कि इलाहाबाद हाई कोर्ट जो है उससे कई तरह के सवाल पूछ सकती है, उसको फटकार लगा सकती है। तो उस फटकार से बचने के लिए यूपी गवर्नमेंट ने क्या किया, सीबीआई इन्वेस्टिगेशन की सिफारिश कर दी। तो ये editorial कहना चाह रहा है, ये पीछे की लाइन जो है ना, इसमें ये editorial बात करना चाह रहा है कि भाई ये जो सीबीआई की जांच की जो मांग की गई ना, ये जांच की मांग भी इसलिए हमारे सामने आई है, came across as a move, एक कदम के रूप में टू फॉब ऑफ। फॉब ऑफ का मतलब है कि भाई यूपी गवर्नमेंट जो है बचना चाहती है, भाई यूपी गवर्नमेंट को लग रहा है कि उससे सवाल पूछे जा सकते हैं, है ना, उससे जो है इलाहाबाद हाईकोर्ट कई तरह के सवाल पूछ सकता है, एक्सप्लेनेशन मांग सकता है। तो उन एक्सप्लेनेशन से बचने के लिए ये फॉब ऑफ किया है उसने, है ना, कि भाई एडवर्स ऑर्डर जो है इलाहाबाद हाईकोर्ट की तरफ से आ सकते हैं। आगे देखते हैं। Remarks by senior police officers to the effect that there was no evidence of rape. Remarks का मतलब है टिप्पणी की गई है, कई सीनियर पुलिस ऑफिसर्स जो हैं उनके द्वारा इस प्रभाव, है ना, मतलब इस तरह की टिप्पणी की गई है, मतलब इस प्रभाव के रूप में टिप्पणी की गई है that there was no evidence of rape. Police, कई सीनियर पुलिस ऑफिसर का क्या कहना है, उनकी टिप्पणी, उन्होंने क्या रिमार्क्स की है कि भाई हमारे पास जो है रेप के कोई एविडेंस ही नहीं मिलते, नहीं मिले हमें ना, that there was no evidence of rape, कि भाई रेप का कोई प्रमाण ही नहीं था। अब देखो यहाँ से ये जो लिखी हुई ना, ये एडिशनल जानकारी लिखी हुई है। अब सीनियर पुलिस ऑफिसर्स ने ये जो बात कही कि भाई रेप के कोई एविडेंस नहीं है, ये बात उन्होंने किस आधार पे कही? साइटिंग, साइटिंग का मतलब है हवाला देते हुए, citing the absence of semen, semen का मतलब होता है एक वीर्य, है ना, कि व्यक्ति का जो वीर्य होता है ना उसे कहा जाता है सीमेन। इन स्वैब्स, ये स्वैब्स क्या होते हैं? स्वैब्स का मतलब होता है एक तरीके से कपड़े का जो छोटा सा टुकड़ा होता है ना, जिस पे आपने क्या किया, बॉडी से किसी सब्सटेंस को ले लिया।
फाहा जानते हो आप, रुई का फाहा जो होता है ना, फाहा, उसको आप कह सकते हो स्वैब, यानी कि एक तरीके से कपास का या कपड़े का एक छोटा सा टुकड़ा जिसके माध्यम से आप क्या करते हो, व्यक्ति की बॉडी से कोई सैंपल ले लेते हो, है ना, व्यक्ति की बॉडी से कोई सब्सटेंस ले लेते हो, तो उसे कहा जाता है swabs. Taken for forensic analysis. Analysis का मतलब हो गया जांच या फिर विश्लेषण। फॉरेंसिक का मतलब क्या मतलब हो गया, फॉरेंसिक एनालिसिस का मतलब होता है कि भाई न्याय संबंधी जो जांच की जाती है ना, उसे कहा जाता है फॉरेंसिक एनालिसिस। तो क्या हुआ, यूपी पुलिस ने ये जो कमेंट किए, क्या कमेंट किए यूपी पुलिस ने कि भाई हमें रेप का कोई एविडेंस नहीं मिला। ये कमेंट किस आधार पे किए उन्होंने, किस बात का हवाला देते हुए उन्होंने कहा कि भाई ये जो स्वैब्स हमने लिए थे फॉरेंसिक एनालिसिस में, जो स्वैब्स है ना, जो एक तरीके से कपड़े के जो टुकड़े हम लेके गए थे, जिसके माध्यम से हमने क्या किया था कि भाई जो बॉडी होती है ना, उस बॉडी के ऊपर से हमने कलेक्ट करने की कोशिश की थी, है ना, तो उनमें किसी तरह का कोई सीमेन नहीं पाया गया है ना, उनमें किसी तरह का कोई वीर्य नहीं पाया गया। इंडिकेटेड, तो ये जो बात पुलिस ऑफिसर ने कही है ना, इस बात ने इस बात की ओर इशारा किया, पुलिस ऑफिसर्स के रिमार्क्स ने इस बात की ओर इशारा किया। इंडिकेट का मतलब है सूचना देना, इशारा करना। एन ऑफिशियल रिलक्टेंस, कि भाई आधिकारिक रूप से, रिलक्टेंस का मतलब क्या होता है, रिलक्टेंस का मतलब होता है अनिच्छा, कि भाई indicated an official reluctance to acknowledge, कि भाई आप ये कह सकते हो कि यूपी की जो सरकार है या जो यूपी पुलिस है, वो एक्नॉलेज का मतलब होता है स्वीकारना, एक्नॉलेज का मतलब होता है मानना। The gang rape part of the offence, offence का मतलब है अपराध, कि भाई जो पीड़िता है उस पीड़िता के प्रति जो अपराध किए गए हैं ना, उन अपराध में गैंग रेप का जो पार्ट है, इस पार्ट को पुलिस जो है स्वीकार करने से, स्वीकार करने को, स्वीकार करने को राजी नहीं है ना, अनिच्छुक है, इस बात को स्वीकार ही नहीं करनी जाती। ऑफिशियल रिलक्टेंस का मतलब है आधिकारिक रूप से अनिच्छुक होना। तो यू, तो यू, तो आप ये कह सकते हो कि पुलिस की टिप्पणियां तो यही दिखाती हैं, इस ओर इशारा करती हैं कि पुलिस जो है आधिकारिक रूप से इस बात को स्वीकार करने की इच्छुक नहीं है कि पीड़िता के प्रति जो भी अपराध किए गए उन अपराधों में गैंग रेप भी शामिल था, है ना। गैंग रेप को पुलिस जो है स्वीकार ही नहीं करना चाहती। लेटेस्ट रिपोर्ट्स सजेस्ट, अब अभी हाल ही में जो हमारे पास लेटेस्ट रिपोर्ट्स आई हैं ना, वो क्या दिखाती हैं कि भाई इस घटना से संबंधित जो भी रिपोर्ट्स हमारे सामने आई हैं वे क्या सजेस्ट करती हैं, वे दिखाती हैं that a journalist on his way, कि भाई एक पत्रकार जो कि हाथरस जा रहा था, on his way to Hathras, देखो ये जो लिखा हुआ है ना on his way to Hathras, इसका मतलब है कि जो पत्रकार जो था, वे का मतलब क्या होता है, रास्ता, मार्ग, कि भाई पत्रकार जो कि अपने रास्ते हाथरस जा रहा था, जो कि हाथरस जा रहा था, एंड थ्री अदर्स, इसके अलावा अन्य तीन व्यक्ति जो कि हाथरस जा रहे थे, हैव बीन डिटेन्ड, इनको हिरासत में लिया गया, इनको रोका गया। डिटेन का मतलब होता है किसी को हिरासत में ले लेना, किसी को रोक लेना।
तो अभी जो लेटेस्ट रिपोर्ट हमारे सामने आई है उस रिपोर्ट से हमें पता चला है कि भाई एक पत्रकार, इसके अलावा अन्य तीन लोगों को जो है, जो कि हाथरस जा रहे थे, उनको जो है रोका गया है ना, उनको जो है हिरासत में लिया गया। They are also sought to be linked. अब ये जो व्यक्ति गिरफ्तार किए गए ना कि भाई एक पत्रकार, इसके अलावा तीन अन्य व्यक्ति जिनको कि हिरासत में लिया गया है, they are also sought, sought का मतलब है चाहना, उनको यूपी, अब ये लोग जिनको हिरासत में लिया गया है, इन लोगों के बारे में यूपी प्रशासन ने चाहा है, क्या चाहा है, टू बी लिंक्ड टू। भाई यूपी प्रशासन का कहना है कि ये लोग जिनको कि यूपी प्रशासन ने हिरासत में लिया है, तो यूपी प्रशासन का क्या कहना है कि भाई ये लोग जो है ना जुड़े हुए हैं, किस चीज़ से जुड़े हुए हैं, इनका कनेक्शन है, इनका लिंक जो है किससे है, पॉपुलर फ्रंट ऑफ इंडिया, कि ये लोग जो है पॉपुलर फ्रंट ऑफ इंडिया से जुड़े हुए हैं। अब हम देखते हैं कि भाई पॉपुलर फ्रंट ऑफ इंडिया क्या है, आगे editorial खुद बताता है, तो देखते हैं पॉपुलर फ्रंट ऑफ इंडिया क्या है। एन ऑर्गेनाइजेशन, एक संगठन है, हुज नेम केम अप, जिसका नाम हमारे सामने सामने आया। केम अप का मतलब है कि भाई ये नाम हमारे सामने आया कि भाई ये एक संगठन का नाम है पॉपुलर फ्रंट ऑफ इंडिया। इस फ्रंट ऑफ इंडिया से, है ना, पॉपुलर फ्रंट ऑफ इंडिया से जुड़े होने का आरोप यूपी प्रशासन ने इन लोगों पर लगाया जो लोग हाथरस जा रहे थे, जिसमें एक पत्रकार और तीन अन्य व्यक्ति शामिल थे। अब पॉपुलर फ्रंट ऑफ इंडिया के बारे में कहा गया है कि भाई ये एक ऐसा संगठन है जिसका नाम हमारे सामने आया in connection with recent riots, riots का मतलब है दंगे, एंड एंटी गवर्नमेंट प्रोटेस्ट, कि अभी हाल ही में सरकार के खिलाफ जो विरोध किए गए, सरकार के खिलाफ एक तरीके से जो दंगे हुए, इन कनेक्शन से जुड़ा हुआ है पॉपुलर फ्रंट ऑफ इंडिया। और ये लोग जो हाथरस जा रहे थे इनको भी यूपी प्रशासन ने पॉपुलर फ्रंट ऑफ इंडिया से जुड़ा हुआ बताया है। दिस रेजेस, रेज का मतलब होता है उठाना, कि भाई कोई सवाल उठाना। दिस रेजेस द सस्पिशन का मतलब है डाउट, है ना, शक, ऑफ एन अटेम्प्ट। तो ये जो प्रयास यूपी प्रशासन के द्वारा किया गया है, है ना, इसके माध्यम से एक, एक शक उठता है ना, एक शक पैदा होता है। This raises the suspicion of an attempt कि भाई यूपी प्रशासन जो, यूपी प्रशासन जो है वह कोशिश कर रहा है टू कंट्रोल, कंट्रोल करने की, किस चीज़ को कंट्रोल करने की यूपी प्रशासन कोशिश कर रहा है, द नैरेटिव। नैरेटिव का मतलब है ये जो पूरी कहानी चल रही है ना, ये जो पूरा घटनाक्रम है, नैरेटिव मतलब कथानक, कथानक का मतलब है ये जो कुछ चल रहा है ना, ये जो पूरी की पूरी कहानी चल रही है ना, बाय, तो इस पूरी की पूरी कहानी को यूपी प्रशासन जो है कंट्रोल करना चाह रही है बाय रिसोर्टिंग टू। रिसोर्ट के साथ में टू प्रीपोजिशन का प्रयोग होता है। रिसोर्ट और रिसोर्ट का मतलब, रिसोर्टिंग टू का मतलब होता है सहारा लेते हुए। अ टेम्पलेट, टेम्पलेट का मतलब क्या होता है, टेम्पलेट का मतलब होता है कोई एक ऐसा नमूना या कोई ऐसी बात जिसका प्रयोग आप बार बार करते हो। जैसे आपने क्या किया, गुड मॉर्निंग नाम की टेम्पलेट की एक मैसेज बना लिया आपने ना, गुड मॉर्निंग लिख लिया आपने, गुड मॉर्निंग माय ब्रदर, एक टेम्पलेट बना लिया आपने, ये मैसेज आपने सेव कर लिया, तो ये क्या हो गया, टेम्पलेट बन गया। अब इसका प्रयोग आप जितनी बार चाहो उतनी बार कर सकते हो। तो सरकार ने क्या किया है, टेम्पलेट बना लिया। टेम्पलेट का मतलब है कोई एक नमूना तैयार कर लेना जिस नमूने का प्रयोग आप बार बार कर सकते हो, उसे कहा जाता है टेम्पलेट। तो सरकार जो है एक टेम्पलेट का सहारा लेते हुए नजर आ रही है। क्या है सरकार का टेम्पलेट?
Of identifying members of a communal organisation, कि सरकार ने जो है एक नमूना बना लिया है, उस नमूने के तहत सरकार बार बार बात करती है कि सरकार जो है पहचानना चाहती है, किन सदस्यों को सरकार पहचानना चाहती है, ऑफ ए कम्युनल ऑर्गेनाइजेशन, कि एक सामुदायिक संगठन है ना, एक सामुदायिक संगठन है, एक कम्युनल ऑर्गेनाइजेशन है, एक सांप्रदायिक ऑर्गेनाइजेशन है, एज अलीज्ड, जिसके ऊपर सरकार ने आरोप लगाया है। कॉन्स्पिरेटर्स, कॉन्स्पिरेटर का मतलब होता है एक तरीके से षड्यंत्रकारी, है ना, कॉन्स्पिरेटर का मतलब है षड्यंत्र करने वाला, है ना। एंड इंस्टिगेटर्स, इंस्टिगेटर्स का मतलब होता है उकसाने वाला, ऑफ वॉयलेंस। तो यूपी प्रशासन ने जो है एक नमूना तय कर लिया है, एक टेम्पलेट तय कर लिया है। उस टेम्पलेट के अंतर्गत यूपी गवर्नमेंट क्या कर रही है, लगातार जो है एक सांप्रदायिक संगठन से जुड़े हुए लोगों की पहचान कर रही है। जिस सांप्रदायिक संगठन के बारे में यूपी प्रशासन मानता है उस पर आरोप लगाता है कि भाई ये जो है षड्यंत्र करता है लोग, है ना, कि भाई इस षड्यंत्र है ना, कि भाई ये कम्युनल ऑर्गेनाइजेशन है, इस कम्युनल ऑर्गेनाइजेशन से जुड़े हुए जो भी लोग हैं ये षड्यंत्रकारी हैं और ये हिंसा को उकसाते हैं। तो इन लोगों को कंट्रोल करने के लिए जो है यूपी गवर्नमेंट जो है इस तरह का एक्ट कर रही है, ये editorial कहना चाहता है ना। तो यही बात हुई हमारी फाइनली कि दिस रेसेस द सस्पिशन, कि भाई इससे एक डाउट पैदा होता है, डाउट खड़ा होता है, डाउट उठता है हमारे सामने कि भाई यूपी गवर्नमेंट जो है कंट्रोल करने का प्रयास कर रही है इस पूरी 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 की पूरी कहानी को सहारा लेते हुए। किस चीज़ का सहारा लेते हुए कि यूपी गवर्नमेंट जो है एक टेम्पलेट है यूपी गवर्नमेंट का, बंदी बंदाई एक बात है यूपी गवर्नमेंट के पास कि बार बार यूपी गवर्नमेंट कहती है कि एक कम्युनल ऑर्गेनाइजेशन है, एक सांप्रदायिक संगठन है जिस पर यूपी गवर्नमेंट आरोप लगाती है षड्यंत्रकारी होने का, हिंसा को बढ़ावा देने वाले लोगों का, और इसको सरकार कंट्रोल करने की कोशिश कर रही है। आगे देखते हैं। The template includes the use of penal provisions. The template है ना, अब ये जो सरकार ने एक रटी रटाई एक रटी रटाई जो बात है ना सरकार की, इसमें सरकार ने शामिल किया है, किस चीज़ को शामिल किया है, the use of penal provision. Penal provision का मतलब हो गया प्रावधान, पेनल का मतलब हो गया दंड, तो पेनल प्रोविजंस का मतलब हो गया दंड, दांडिक प्रावधान, दंड से जुड़े हुए प्रावधान। रिलेटिंग टू, रिलेटिंग टू का मतलब है जो संबंधित है, सेडिशन का मतलब है देशद्रोह, राजद्रोह, सेडिशन एंड कॉन्स्पिरेसी का मतलब है षड्यंत्र, एंड द प्रोजेक्शन, प्रोजेक्शन का मतलब होता है प्रक्षेपण करना, है ना, प्रोजेक्शन ऑफ ए थ्योरी, कि सरकार जो है इस थ्योरी के बारे में अपनी राय रखती है, है ना, इस थ्योरी को प्रक्षेपित करती है। किस थ्योरी के बारे में सरकार कहती है, यूपी सरकार, दैट ऑल प्रोटेस्ट, कि भाई जो भी विरोध है, सारे की सारे विरोध हैं और सारी की सारी जो राजनीतिक गतिविधि है अगेंस्ट इट, कि भाई सरकार के खिलाफ जो भी राजनीतिक गतिविधि है और जो भी विरोध है, है ना, वे कॉन्स्टिट्यूट, कॉन्स्टिट्यूट का मतलब है निर्मित करते हैं अ प्लॉट, है ना, a plot to overthrow, overthrow का मतलब है उखाड़ फेंकना, द गवर्नमेंट. तो देखो editorial क्या कहना चाहता है, Editorial कहना चाह रहा है कि सरकार ने एक बंदी बंदाई बात को इस रूप में भी स्वीकार कर लिया है कि सरकार ने क्या कहा है। सरकार ने कहा है, सरकार ने दंड के प्रावधान रखे हैं। किस चीज़ के लिए सरकार ने दंड के प्रावधान रखे हैं? सेडिशन के लिए, कॉन्स्पिरेसी के लिए, है ना, कि भाई जो भी बात सेडिशन से संबंधित है, राजद्रोह से संबंधित है, कॉन्स्पिरेसी षड्यंत्र से संबंधित अगर कोई बात है तो उनसे जुड़ी हुई बातों के लिए सरकार ने दंड के प्रावधान रखे हैं। सरकार इस थ्योरी को जो है बार-बार जो है जोर देती है, बार-बार इस थ्योरी को प्रक्षेपित करती है सरकार। कौन सी थ्योरी को? कि भाई जो भी विरोध या फिर जो भी राजनीतिक गतिविधि सरकार के खिलाफ की जा रही है, यह गतिविधि जो है एक तरीके से एक तरीके से सेडिशन एक्शन में आती है और ये जो गतिविधि हो रही है सरकार के खिलाफ, यह सरकार को उखाड़ फेंकने के लिए की जा रही है। एक तरीके का ये टेम्पलेट भी सरकार ने इंक्लूड कर लिया है। आगे देखते हैं, A responsive government would have endeavoured. अब editorial देखो क्या कहना चाहता है कि एक रेस्पॉन्सिव, रेस्पॉन्सिव का मतलब होता है एक तरीके की, मतलब आप तरफ एक तरफ, आप कह सकते हो एक जवाबदेह सरकार। A responsive government would have endeavour, endeavour का मतलब होता है प्रयास करना, कि एक जवाबदेह सरकार ने फैलाने का, टू एक्सटेंड का मतलब होता है विस्तार करना, फैलाना। अ हीलिंग टच, हील का मतलब क्या होता है? हील का मतलब होता है जख्म को भरना। अ हीलिंग टच वही है, मतलब एक ऐसा टच जो आपके जख्मों को भर दे, कि एक जवाबदेह सरकार ने जख्मों को भरने का प्रयास किया होता है ना, ऐसा हुआ होता, वुड हैव, ऐसा हुआ होता। रेस्पॉन्सिव गवर्नमेंट ने क्या किया होता? एक रेस्पॉन्सिव गवर्नमेंट ने ऐसा किया होता कि एक रेस्पॉन्सिव गवर्नमेंट के द्वारा प्रयास किए गए होते, किस चीज़ को, किस चीज़ के प्रयास किए गए होते? टू एक्सटेंड, विस्तार करने के, किस चीज़ को विस्तार करने के? अ हीलिंग टच, कि भाई एक रेस्पॉन्सिव गवर्नमेंट जो है वह पीड़िता के जख्मों को भरने का प्रयास करती। रीअश्योर द विक्टिम्स, कि भाई जो पीड़िता है, है ना, कि जो भी पीड़ित पक्ष के लोग हैं, जो भी पीड़ित पीड़िता है, पीड़िता का परिवार है, उनको आश्वस्त करने का प्रयास करती। कौन? एक रेस्पॉन्सिव गवर्नमेंट। एंड रिजर्व, और एक रेस्पॉन्सिव गवर्नमेंट जो है बचा के रखती। रिजर्व का मतलब है बचा के रखना। इट्स रॉफ, रॉफ का मतलब मैंने आपको पहले भी बताया था, रॉफ का मतलब है एक्सट्रीम एंगर, गुस्सा, है ना, उसको कहा गया है रॉफ, है ना। और जो रेस्पॉन्सिव गवर्नमेंट है वो अपने गुस्से को बचा के रखती, किन लोगों के लिए? फॉर द ऑफेंडर्स। ऑफेंडर्स का मतलब है अपराधी, कि भाई जो भी दोषी है, है ना, कि भाई जिन्होंने जो भी जो भी गैंगरेप के दोषी हैं, उन दोषियों के लिए सरकार अपने गुस्से को बचा के रखती। ऐसा होता अगर रेस्पॉन्सिव गवर्नमेंट होती तो। लेकिन हुआ क्या? इंस्टीड, इसके बजाय हुआ क्या? The Adityanath government is focusing on, लेकिन ये जो योगी आदित्यनाथ की सरकार है ये फोकस कर रही है, किस चीज़ पे फोकस कर रही है? अब देख लेते हैं किस चीज़ पे फोकस कर रही है। फोकसिंग ऑन ब्लेमिंग, ब्लेमिंग का मतलब है दोष लगाना, पॉलिटिकल लीडर्स, कि भाई योगी आदित्यनाथ जो है जो पॉलिटिकल लीडर्स हैं, है ना, जो विभिन्न राजनेता हैं, उनके ऊपर दोष लगा रही है, है ना। प्रेशरिंग द विक्टिम्स फैमिली, कि भाई जो पीड़िता है उसका जो परिवार है उस पर दबाव डाला जा रहा है योगी गवर्नमेंट सरकार के द्वारा। एंड प्रिवेंटिंग, और योगी गवर्नमेंट सरकार जो है क्या कर रही है, प्रिवेंटिंग, रोकने की कोशिश कर रही है। द एमरजेंस, एमरजेंस का मतलब होता है उभरना, निकल के सामने आना। Emergence of a united voice, united voice का मतलब है एकीकृत आवाज, एकजुट आवाज अगेंस्ट सेक्सुअल वायलेंस, कि भाई यौन हिंसा के खिलाफ जो एकजुट होकर आवाज उभर के हमारे सामने आ रही है उसको यूपी गवर्नमेंट रोकने की कोशिश कर रही है ना। Attacks on the attacks on the marginalised communities, और क्या हो रहा है, attacks on the marginalised marginalised communities, कि मार्जिनलाइज्ड, मार्जिनलाइज्ड का मतलब होता है जो बिल्कुल हाशिए पे है, जो समाज में जिनकी स्थिति बहुत ही ज़्यादा कमज़ोर है उसे कहा गया है मार्जिनलाइज्ड। जो समाज, जो सामाजिक स्तर से बहुत ही मामूली है उन्हें कहा गया है मार्जिनलाइज्ड कम्युनिटीज़, कि भाई ऐसे लोग जो कि सामाजिक रूप से बहुत ही नीचे हैं, है ना, जो कि सामाजिक रूप से बहुत ही दबी हुई हालत में है, उनके ऊपर जो अटैक किया जा रहा है उनको क्या कर रही है यूपी गवर्नमेंट, उनको जो है रोकने की कोशिश नहीं कर रही है। तो यही कहना चाह रहा है कि भाई योगी आदित्यनाथ सरकार को करना तो ये चाहिए था कि योगी आदित्यनाथ सरकार जो है इन दोषियों के खिलाफ अपने गुस्से को बचा के रखती, पीड़िता, पीड़ित पक्ष का जो पीड़ित जो पक्ष है उसको आश्वस्त करती है ना, पीड़िता के जो जख्म है इनको किसी तरह से भरने का प्रयास करती। लेकिन सरकार ने किया क्या, सरकार ने किया ये कि सरकार जो है उल्टा जो राजनेता है उन्हें ही दोष दे रही है, पीड़िता की जो फैमिली है इस पर दबाव डाल रही है, है ना, है ना। तो ऐसे काम सरकार कर रही है ना, इस पर सरकार का फोकस है। Government is focusing on the devastating effect. Devastating effect का मतलब है विनाशकारी प्रभाव, है ना, डिवेस्टेटिंग का मतलब है विनाशकारी प्रभाव। एंड अनरीजनरेट, है ना, इसको देख लेते हैं इसका क्या मतलब है, अनरीजनरेट, है ना। अनरीजनरेट का मतलब होता है कि भाई अनसुधरा, अनरीजनरेट का मतलब होता है अनसुधरा, यानी कि बहुत ही ज्यादा अड़ियल, है ना, कि भाई जो मतलब जो जिसमें सुधार न दिखाई दे आपको। कास्ट हायरार्की, देखो हायरार्की का मतलब होता है पदक्रम, कि भाई ये जो हमारे, हमारा जो समाज है इसमें ऊंची जात नीची जात है ना, इसको कहा गया है कास्ट हायरार्की, है ना, जात का पदानुक्रम, है ना, कि भाई ये ऊंची जात है, ये उससे नीचे है, ये उससे नीचे है। तो ये जो है ना अनरीजनरेट है, हमारा ये जो कास्ट सिस्टम है ये अनरीजनरेट है, मतलब ये कास्ट सिस्टम जो है अभी भी, अभी भी नहीं सुधरा है, ये कास्ट सिस्टम अभी भी बिल्कुल अड़ा हुआ है, मतलब सुधरने का नाम नहीं ले रहा। हैज़ ऑन सोसाइटी, तो ये जो हमारा कास्ट सिस्टम है इस, है ना, तो ये तो एडिटर, तो सरकार जो है फोकस कर रही है, किस चीज़ पे फोकस कर रही है, उन विनाशकारी प्रभावों पर जो कि हमारे समाज पर पड़ सकते हैं जाति को लेकर, कि भाई ये जो हमारे समाज में ये जो कास्ट हायरार्की बनी हुई है ना, तो ये जो कास्ट हायरार्की है इसके जो विनाशकारी प्रभाव हमारे समाज पे हो सकते हैं, उन प्रभावों पर योगी आदित्यनाथ गवर्नमेंट फोकस कर रही है ना। तो ये था लास्ट का सेंटेंस, थोड़ा सा लंबा था।